तो दोस्तों ये 840 g3 का लैपटॉप है, देख सकते हैं। तो मैं आज इसको खोलने को बताऊंगा कि इसमें खोलने में क्या-क्या सावधानी बरतनी पड़ती है और किन किन चीज़ों का ध्यान देना पड़ता है, किसमें प्रॉब्लम क्या आ सकती है खोलने के बाद। तो चलिए मैं एक एक करके खोलता हूँ पहले। तो लैपटॉप खोलने के लिए आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी कि स्क्रीन डैमेज ना हो और कोई चीज़ इसमें टूटा फूटा ना हो। उसके बाद से हम एक एक करके पहले पेज खोलेंगे। सबसे पहले तो देख सकते हैं यहाँ पे रबड़ लगा है, इसमें भी रबड़ लगा, इसमें भी रबड़ लगा, इसमें भी रबड़ लगा है और यहाँ पे भी सारे रबड़ लगा है। हम इसको खोलने के लिए पहले सबसे पहले हम इसको रबड़ को निकाल लेते हैं। देखिए यहाँ पे रबड़ को निकालने के लिए यहाँ पे क्या करना है, इसको ले लेते हैं। छोटे-छोटे ये पेज कवर होते हैं, ठीक है। यहाँ से ये रबड़ निकालना होता है। अगर आपके लैपटॉप में रबड़ लगा हो तो निकाल लेना है आपको, ऐसे करके एक एक करके निकाल लेना है आपको। ये मैं सारा पेज का जो रबड़ है निकाल लेता हूँ। देख सकते हैं पेज, ये स्टिकर्स है, ये भी निकाल लूँगा अभी। पेच लगाया, अभी मैं एक एक करके पेच इसको निकाल रहा हूँ, ठीक है। ये पेच निकाल ले रहा हूँ, इसको अब खोलना चालू कर दे रहे हैं हम एक एक पेच। इसमें मैग्नेट नहीं है इसलिए थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, लेकिन मैं मैग्नेट लगा दे रहा हूँ इसमें। यहाँ से मैग्नेट है इसमें, ठीक है। इसको हम थोड़ा सा बाहर कर लेते हैं, यहाँ पे मैग्नेट लगा देते हैं ताकि पेच आराम से ऐसे करके निकल जाए आराम से। ये पेच चपक रहा है इसमें, हम ऐसे करके पेच भी निकाल लेते हैं मैग्नेट लगा के, ठीक है। तो इस तरह आप मैग्नेट लगा के भी पेच अपना निकाल सकते हैं दोस्तों। यहाँ से ये कवर होता है, इस कवर को हम निकाल लेते हैं, इसको थोड़ा सा ऐड कर लेते हैं। यहाँ से इस पेज को, ये छोटा-छोटा पेज होता है जो हाइड करके रखा जाता है, दिखाई नहीं देता है, बाद में वो दिक्कत करता है, निकलना नहीं पाता है तो डैमेज हो जाता है। हम एक एक करके एक एक पेज खोल लेते हैं पहले। यहाँ से एक एक पेज खोल लेना है। ये 840 g3 का लैपटॉप है दोस्तों। इसमें ये चीज़ सावधानी बरतनी पड़ती है कि खोले कैसे। देखो यहाँ पे थोड़ा सा पेज पता नहीं चला है रबड़ के कारण, यहाँ से ये भी खोल लेते हैं, ठीक है। अब यहाँ से मेरा ये सारा पेज लगभग खुल गया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं सारा पेज अब खुल गया है। अब बैक कवर खोलने का तरीका दोस्तों क्या करना है, आपको ऐसे ही रख देना है, कुछ करना नहीं है। ये जो पोर्शन दिख रहा है आपको यहाँ पे, ठीक है, इसको हम ऐसे करेंगे ऊपर की तरफ, ठीक है, हल्के से ऊपर। देखिए यहाँ पे आसानी से ये बैक कवर खुल गया है, देख सकते हैं। कुछ भी मैंने किया नहीं, आसानी से बैक कवर खुल गया, कोई दिक्कत नहीं हुआ, ठीक है। अभी इसको हम यहाँ पे रख देते हैं दोस्तों।
यहाँ पे रख देते हैं। तो लैपटॉप को खोलते समय सबसे पहले हम किस चीज़ का ध्यान रखते हैं, सबसे पहले क्या निकाला जाता है मैं आपको बता दूं। तो सबसे पहले आपको निकाला जाता है बैटरी, ठीक है। इसकी बैटरी सबसे पहले निकाला जाता है, क्योंकि इसलिए बैटरी निकाला जाता है कौन, इसमें कोई शॉर्ट सर्किट ना हो, ठीक है दोस्तों। तो सबसे पहले हम बैटरी को निकाल लेते हैं यहाँ से, यहाँ से इसको पकड़ेंगे, यहाँ से ऐसे करके निकाल लेते हैं, ठीक है। ये देखिए बैटरी आराम से बिल्कुल निकल गया, बैटरी रख लेते हैं। उसके बाद से हम क्या करेंगे, ये सीमोस सेल होता है यहाँ पे, इसको भी हम यहाँ से रिमूव कर ले रहे हैं, ये भी निकल गया, ठीक है। अब मेरा ये बिल्कुल लैपटॉप मदरबोर्ड जो है फ्री हो चुका है। तो दोस्तों अब हम एक एक करके निकालना है। एक यहाँ भी पेच होता है, यहाँ से बहुत ढेर सारे पेच होते हैं, तो पेच करके निकालना है हमको क्या इसमें दिक्कत है, पता चल जाएगा अभी। तो एक एक करके हम निकाल लेते हैं, यहाँ से इसको निकाल लिया। तो सबसे पहले एक बैक कवर, इस, इसके मदरबोर्ड पे भी एक कवर होता है, कवर को भी हम खोल लेते हैं यहाँ से, ठीक है। ये कवर भी खोल लेते हैं दोस्तों। ये डिस्प्ले केबल का केबल है, यहाँ पे लगा भी रहेगा तभी कोई दिक्कत नहीं है, बाद में निकाल लेना है, मैं पहले निकाल दिया। तो मैं एक एक करके निकाल ले रहा हूँ। ये देखिए यहाँ से एक एक करके निकाल लेना है आपको। थोड़ा टाइट होता है यहाँ पे, तो आपको आराम से निकालना है, कोई जल्दीबाजी नहीं करना है दोस्तों। ध्यान है नीचे स्क्रीन भी लगी रहती है, अगर तेज़ी से खोल देंगे तो स्क्रीन डैमेज हो सकती है। तो यही चीज़ ध्यान देना पड़ता है दोस्तों लैपटॉप को खोलते समय कि हम किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है और स्क्रू लगाने का तरीका अच्छे से लगाएं, ठीक है। जितना अच्छा पेचकस रहेगा वो उतना अच्छा ये खुलेगा, ठीक है। तो ये मैंने सारा पेज खोल लिया है। ऊपर का एक बैक कवर होता है, उसको पहले सबसे पहले हम निकाल लेते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए इसको भी मैंने निकाल लिया। अब ये बिल्कुल फ्री हुई। यहाँ इसमें मदरबोर्ड के अंदर ढेर सारे पेच होते हैं, यहाँ पे देखो इतना सारा पेच है, सब खोलना पड़ता है। ये देखिए लगभग खुल गया है दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा और पेच है यहाँ पे, ये सारा पेच खुलने वाला है, ठीक है। इसको हम ऐसे पकड़ के उठाते हैं। ये देखिए टाइट यहाँ पड़ रहा है, टाइट कहाँ पड़ रहा है, यहाँ पड़ रहा है, यानी कि इसको खोलो। कोई कोई ऐसा चीज़ होता है दोस्तों देखता नहीं है, तो जब दिखता नहीं है तो हम उसको देखते हैं। ये देखो अब कहाँ पे टाइट पड़ रहा है, यहाँ पे पड़ रहा है, ठीक है। तो हम ये जो ये जो कनेक्शन है ये वाईफाई केबल का कनेक्शन है, यहाँ से हम इसको पहले निकाल लेते हैं। ये वाईफाई कनेक्शन है, ध्यान है दोस्तों, यहाँ पे ध्यान देना है कि जहाँ से हम जो कनेक्शन निकालते हैं वो कनेक्शन वही लगाना होता है, ठीक है। तो इसको हम यहाँ इधर कर लेते हैं और उसको खोलने के लिए यहाँ पे देखिए एक पेच है, तो इसको भी हम यहाँ से खोल लेते हैं।
यहाँ से खोल लेते हैं, ठीक है। देखिए एकदम पूरा टाइट है, देखिए इसको गिर गया है। तो दोस्तों ये हाथ से गिर गया नीचे, इसको हम फिर से खोल ले रहे हैं, ठीक है। ये खुल गया मेरा। अब कहाँ टाइट पड़ रहा है, अभी भी यहीं पे टाइट पड़ रहा है दोस्तों, ठीक है। तो हम इसको निकाल लेते हैं यहाँ से, यहाँ से ये भी निकल गया, ठीक है। ये वाईफाई ये भी केबल था, ठीक है। तो ये जो केबल होता है दोस्तों, ये आपको इसमें सिम लगाने का ऑप्शन देता है, तो ये उसका कार्ड लगेगा तो सिम चल जाएगा। तो यहाँ पे कार्ड रहता है, ये उसी का कनेक्शन है, ठीक है। इसमें कोई नहीं, नहीं भी रहेगा तभी कोई दिक्कत नहीं है। तो हम ये, ये जो मैं खोल रहा हूँ अभी, ये आपका एस एस डी है, ठीक है। इस पर विंडो चलता है, पहले एच डी डी आता था, अब इसमें एस एस डी आता है। तो इसको बोलते हैं हम S S D M dot two, जो कि ये फास्ट चलता है, बढ़िया चलता है, ठीक है। और कंपनी जो है एस के हाइनिक्स का है, तो कंपनी अच्छी है, ये भी चलती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक पेज यहाँ पे लगा है, अभी खोलने में थोड़ा टाइम लगा। ये देखिए यहाँ पे सारा खुल गया है। जहाँ पे टाइट पड़े दोस्तों वहाँ पे आपको केयर करना है कि यहाँ पे कुछ हो सकता है, ठीक है। ये देखिए सारा खुल गया है, एक बैक कवर ये भी निकल गया, ठीक है। देखिए आराम से ये पूरा बैक कवर निकल गया है। अभी मदरबोर्ड पूरा फ्री हो गया है, अभी भी इस पर भी होंगे, ठीक है, यहाँ पे भी होंगे, दिक्कत है यहाँ पे। तो अब हम इसको भी खोलेंगे, यहाँ से मदरबोर्ड खोल लिया, इसको खोल लिया, ये भी खोल लिया, ये भी खोल लिया। ये पावर ऑन ऑफ स्विच का कनेक्शन है, ठीक है दोस्तों, ठीक है। ये सारा खोल लिया। अब ये मदरबोर्ड कहाँ से निकलेगा, एक चीज़ ध्यान देना है दोस्तों, हमको ये निकालने के लिए अंदर कीबोर्ड लगा रहता है, ठीक है। यहाँ पे कीबोर्ड लगा रहता है कनेक्शन, तो हम उसको निकालने के लिए एक बार मदरबोर्ड को निकालने के लिए कीबोर्ड भी लगाना पड़ेगा हमको। जो कीबोर्ड को निकालने के लिए क्या करना है दोस्तों, आपको पीछे से ये जो पोजिशन है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ से आपको पीछे की तरफ प्रेस करना है, ऐसे ऐसे प्रेस करना है, और इसको भी थोड़ा ज़ोर से ऐसे बाहर की तरफ प्रेस करना है ताकि ये आसानी से निकल जाए, ठीक है। और यहाँ से इसको ऐसे कर लेते हैं और इसको ऐसे पकड़ उठा लेंगे, देखिए आसानी से निकल गया है। ये कनेक्शन इसको बाहर कर लेते हैं, ये कनेक्शन इसको भी यहाँ से निकाल लेते हैं। ये कीबोर्ड कनेक्शन मेरा बाहर आ गया, ठीक है दोस्तों। इसको थोड़ा सा ऊपर करेंगे पत्ते को, ये बाहर आ गया। तो इस तरीके से आप आराम से निकाल सकते हैं। और यहाँ पे आप कुछ नहीं करना है, इसको फिर से आपको इसको पैक कर लेना है ऐसे बंद। उसके बाद से आपको क्या करना है दोस्तों, इसमें मदरबोर्ड निकालने के लिए आपको यहाँ पे और भी पेच होंगे, उस पेच को भी खोल लेना है। जैसे कि मैं आपको यहाँ से उठाने के दिखाऊं किधर से टाइट पड़ रहा है, टाइट किधर से पड़ रहा है, इधर से टाइट पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से टाइट पड़ रहा है और इधर से भी टाइट पड़ रहा है। तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, ठीक है। इसको खोल लेते हैं। ये मेरा इधर से खुल गया है, ये देखिए उठना चालू हो गया है। अब यहाँ पे क्या है ना, यहाँ पे ये स्पीकर कनेक्शन है, तो इसको हम निकाल लेते हैं। देख सकते हैं ये, ये जो है स्पीकर कनेक्शन है, यहाँ से इसको हम पीछे करेंगे, ये देखिए ये भी बाहर आ चुका है। अब ये फ्री हो चुका है। ये अब देखिए अब ये निकलने वाला हो गया है। यहाँ से थोड़ा सा हम टाइट करते हैं यहाँ से। अच्छा ये, ये भी निकलना है, ये देख सकते हैं। जिधर से आपको टाइट पड़े दोस्तों वहाँ पे ध्यान देना है इसी खोलते समय। और जो कनेक्शन जो जहाँ से निकालना है दोस्तों उसको आपको उसी हिसाब से लगाना भी है, एक चीज़ ध्यान रखना है आपको, ठीक है। इसको भी हम यहाँ से क्या करेंगे, इसको यहाँ से खोल देंगे, ये यहाँ से ये भी निकल गया है। अब देखना है दोस्तों ये, ये मदरबोर्ड पूरे के फ्री हो चुका है, ये आराम से ये निकल गया है। ये देखिए कहाँ फंस रहा है, कुछ तो फंस रहा है, कहाँ फंस रहा है दोस्तों। अब आगे चल के देखते हैं पलट के, ये क्या ये फंस रहा था, ठीक है। इसका कनेक्शन जो है फंस रहा था, तो इसको हम ऐसे यहाँ से निकाल लेते हैं बाहर। ये देखिए अब ये मदरबोर्ड निकल गया पीछे की तरफ, इसको फिर बंद कर लेते हैं। ये देखिए पूरा आसानी से मदरबोर्ड निकल गया मेरा, निकल गया। ये देखिए पूरा मदरबोर्ड निकल गया है। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी कोई भी लैपटॉप का मदरबोर्ड हो आराम से आसानी से तसल्ली से खोल सकते हैं, बिल्कुल आसानी से। तो इस तरीके से कोई भी मदरबोर्ड निकाल सकते हैं। इस चीज़ का ध्यान रखना है, जो कनेक्शन जहाँ से निकालना है वो कनेक्शन वहाँ से निकाल लगाना है। तो इस तरीके से हम देख लिए हैं कि मदरबोर्ड और लैपटॉप से कैसे निकाला जाता है, कीबोर्ड बैटरी सब लगा के देख लिया हमने निकाल के। तो दोस्तों इस तरीके से आप कोई भी लैपटॉप हो आप आसानी से खोल सकते हैं। ये 840 g3 का मदरबोर्ड है, तो इस तरीके से निकल चुका है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मैंने ये खोल के चेक कर लिया, देख खोलना बता दिया आपको। मैं आगे नेक्स्ट वीडियो में बनाऊंगा कि इसको पैक कैसे किया जाता है। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि नेक्स्ट वीडियो जो पड़े वो आपको आसानी से मिल जाए। तो इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों मैं आज नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा इसमें प्रॉब्लम क्या है, अभी मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।